Good morning friends. तो आज हम देखेंगे इन्वेसिव मैकेनिकल वेंटिलेशन का पार्ट टू। पार्ट वन हमने बेसिक मैकेनिज्म देखा था वेंटिलेशन का और बेसिक मोड्स देखे थे। पार्ट टू में हम लोग फेजेस ऑफ ब्रेथ कि ventilator ब्रेथ देता कैसे है। चलिए आगे चलते हैं। इस कार्टून में देखिए, कार्टून में ये एक बॉय है, तो इसको आप समझ लीजिए कि ये ventilator है, ये Lungs हैं। तो आप देख सकते हैं कि Lungs और ventilator के बीच में एक ट्यूब है ये। तो ये क्या है, ये ये एंडोट्रकियल ट्यूब है प्लस वेंटी सर्किट है। तो अगर इस ventilator को एल्वियोलाई में एयर देनी है तो प्रेशर कहाँ लगाना पड़ेगा, एंडोट्रकियल ट्यूब पे या वेंटी सर्किट पे। तो जितना प्रेशर लगाएगा उतना ही वॉल्यूम अंदर डिलीवर होगा। डिलीवर कहाँ होगा, Lungs के अंदर। ओके, तो इसके लिए तीन चीज चाहिए। Ventilator प्रेशर लगाएगा यहाँ पे, जिससे क्या है कि फ्लो जनरेट होगा। जैसे आप देखें ना, Cycle से हवा बढ़ते हैं तो फ्लो होता है, फ्लो ऐसे करके, तो फ्लो जाएगा और उससे क्या वॉल्यूम अंदर डिलीवर होगा Lungs के अंदर। तो तीन चीज चाहिए, प्रेशर, फ्लो और वॉल्यूम। कितना हमें वॉल्यूम चाहिए। ओके, तो ब्रेथ को देने के लिए चार चीजें जरूरत होती है। एक होता है Trigger, दूसरा होता है लिमिट और बोलते हैं Target, तीसरा Cycle और चौथा बेस लाइन। अब ये होते क्या क्या हैं एक एक करके देख सकते हैं। जैसे ये एग्जाम्पल है, ये ब्रेथ का एग्जाम्पल है ये। तो patient, चाहे patient स्टार्ट करे चाहे ventilator स्टार्ट करे, तो ये स्टार्ट होगा यहाँ पे। इसको बोलते हैं Trigger. Trigger का मतलब ये है कि मशीन सेंस कैसे करेगी कि मुझे ब्रेथ देनी है, कैसे पता लगेगा उसको। ओके, एक बार मशीन ने ब्रेथ स्टार्ट कर दी तो कहाँ तक देना है, that is called limit और Target, कि कहाँ तक देना है। ओके, जब Target अचीव हो जाएगा, मतलब इंस्पिरेटरी फेज पूरी हो जाएगी, तो इंस्पिरेशन से एक्सप्रेशन में चेंज होने के लिए जो फैक्टर होता है उसको बोलते हैं Cycle. तो Cycle हो गया इंस्पिरेटरी फेज से एक्सपिरेटरी फेज में जाने के लिए जो वेरिएबल होता है वो होता है Cycle. और एक होता है बेस लाइन। बेस लाइन मतलब PEEP, positive end expiratory pressure, वो मैं आगे वाले स्लाइड में बताऊंगा।
अब Trigger क्या होता है? Trigger होता है कि ventilator सेंस कैसे करेगा कि मुझे ब्रेथ देनी है। ये दो चीज़ें होती हैं, या तो patient स्टार्ट करे अपना। patient कैसे स्टार्ट करेगा? जैसे नॉर्मल जो हेल्दी पीपुल्स होते हैं वो नेगेटिव प्रेशर जनरेट करते हैं थ्रू इंस्पिरेटरी मसल्स, जिससे क्या है कि फ्लो जनरेट होता है। तो अगर कोई सांस अपनी लेना चाह रहा है तो वो नेगेटिव प्रेशर जनरेट करेगा, फ्लो जनरेट करेगा और ये मशीन सेंस कर लेगा। अगर आप इस ग्राफ में देखें, ये प्रेशर टाइम ग्राफ है, आप देख रहे हैं कि ये नीचे डिफ्लेक्शन आ रहा है, मतलब ये नेगेटिव प्रेशर जा रहा है। तो मशीन ने सेंस किया कि नेगेटिव प्रेशर जनरेट हो रहा है और ventilator के जो वाल्व हैं वो खुल जाएंगे और ब्रेथ चली जाएगी। तो ये हो गया patient Trigger ब्रेथ। दूसरा होता है कि patient सांस ले ही नहीं रहा है, Trigger नहीं कर रहा है। जैसे patient पैरालाइटिक एजेंट्स पर है, उसमें क्या है कि आप टाइम सेट करेंगे कि एवरी तीन सेकंड या चार सेकंड पे ब्रेथ जानी है। तो इसमें क्या आप देख रहे होंगे कि नेगेटिव डिफ्लेक्शन नहीं है, जीरो से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब ये टाइम Trigger ब्रेथ है, टाइम पूरा हो गया, मशीन को सांस देना है। अगली चीज होती है कि ventilator को कहाँ तक जाना है, लिमिट क्या है उसकी, या Target क्या है, किस तरह से उसको सांस देनी है। तो जैसे मैंने पहले बताया था कि ब्रेथ दो टाइप की होती है, एक वॉल्यूम प्रीसेट, एक होता है प्रेशर प्रीसेट, कि हम वॉल्यूम सेट कर दें प्रेशर देगा ventilator, या प्रेशर सेट कर दें तो वॉल्यूम अंदर दे देगा। ओके, तो दो टाइप की हो गई, एक वॉल्यूम कंट्रोल, एक प्रेशर कंट्रोल। इन दोनों के ग्राफ अलग अलग होते हैं। होता क्या है, जब हम प्रेशर सिलेक्ट करते हैं, मतलब प्रेशर कंट्रोल ब्रेथ देते हैं, तो मशीन से बोलते हैं कि तू 20 सेंटीमीटर वाटर का तुम्हें प्रेशर देना है, फॉर एग्जांपल 20 सेंटीमीटर वाटर का। तो क्या है, ventilator एक मशीन है, वो एंडोट्रेकियल ट्यूब पे 20 का प्रेशर लगा देगी। यहाँ पे ये 20 का प्रेशर हो गया। ओके, तो प्रेशर लगा देगी, और प्रेशर कब तक लगाएगी? जब तक कि उसकी इंस्पिरेटरी Cycle चलेगी। ओके, तो इसमें जो प्रेशर कंट्रोल में जो प्रेशर होता है 20 का, दैट इज लिमिट और Target, कि हमें 20 का प्रेशर देना है, कांस्टेंट प्रेशर। पर वॉल्यूम में ऐसा नहीं होता है। वॉल्यूम कंट्रोल में क्या है कि हम वॉल्यूम सेट करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल 500 ml, 500 ml देना है हमें कितने सेकंड में, से फॉर एग्जांपल 1 सेकंड में। ओके, तो एक सेकंड में 500 ml इसको वॉल्यूम देना है, तो ये फ्लो कैलकुलेट कर लेगा। तो फ्लो कितना आएगा, तो एक सेकंड में 500 ml, तो एक मिनट में कितना आएगा, 30 लीटर। तो 30 लीटर पर मिनट की ये फ्लो सेट कर लेगा, उस फ्लो को ये कंटिन्यूअस देगा। तो आप देख रहे हैं ये फ्लो है, ये वॉल्यूम, वॉल्यूम कंट्रोल है, ये, ये प्रेशर कंट्रोल है। तो आप वॉल्यूम कंट्रोल में देख रहे हैं ये फ्लो है, ये तो फ्लो ये कांस्टेंट है। तो वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ में जो Target होता है या लिमिट होती है वो होता है फ्लो, नॉट वॉल्यूम। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल एक मिसनोमर है जिसमें कि लिमिट या Target फ्लो होता है, जबकि प्रेशर कंट्रोल में प्रेशर होता है, क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है जिसमें फ्लो कांस्टेंट है। तो वॉल्यूम कंट्रोल में flow is the target, pressure control में प्रेशर इज द Target. समझ में आया? अब है Cycle. जो आप वॉल्यूम कंट्रोल और प्रेशर कंट्रोल ब्रेथ दे रहे हैं, ये इंस्पिरेटरी फेज से एक्सपिरेटरी फेज में चेंज कैसे होगा, दैट इज Cycle. तो इसमें देखना होगा जो वॉल्यूम कंट्रोल है उसमें Cycle होता है कि जब टाइडल वॉल्यूम आप दे चुके होंगे, जैसे आपने 500 ml का Target वॉल्यूम सेट किया था कि ventilator को 500 ml का वॉल्यूम देना है, तो जैसे ही ये वॉल्यूम डिलीवर हो जाएगा अपने आप साइकिलिंग हो जाएगी। तो वॉल्यूम कंट्रोल में tidal volume is the cycling factor. Pressure control में क्या होता है कि प्रेशर कांस्टेंट जा रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल 20 सेंटीमीटर का प्रेशर कांस्टेंट जा रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग जो फ्लो होगा, फ्लो पहले ज़्यादा होगा फिर कम होता चला जाएगा फ्लो, क्योंकि पहले जब प्रेशर इन्वायरमेंट में पॉजिटिव प्रेशर दे रहे हैं, एल्वियोलाई में जीरो प्रेशर है, तो शुरू में प्रेशर देंगे 20 का दिया तो एल्वियोलाई में जीरो प्रेशर है, तो तेजी से फ्लो आएगा यहाँ पे। जैसे ही प्रेशर अंदर बढ़ता जाएगा, जैसे जीरो से 10 आ गया, प्रेशर ग्रेडियंट कम हो गया, तो फ्लो कम होता चला जाएगा ये। तो इसमें जो साइकिलिंग होगी वो होगी टाइम, कि आपने बोल दिया कि एक सेकंड में ब्रेथ खत्म करनी है, तो एक सेकंड इज द साइकिलिंग. तो प्रेशर कंट्रोल में साइकिलिंग क्या होती है, टाइम। वॉल्यूम कंट्रोल में टाइडल वॉल्यूम।
फिर होता है बेस लाइन। बेस लाइन क्या होता है? पीप। पीप क्या होता है ये मैं आगे वाले इसमें स्लाइड्स में बताऊंगा। पीप होता है कि जब patient एक्सपिरेटरी फेज होती है तो at the end of expiration एक प्रेशर रह जाता है इन द एयरवे, तो वो होता है पीप। तो इसमें आप देख रहे हैं ये जो प्रेशर है इतना, ये आपका पीप है ये। ओके, तो ये बेस लाइन है। ये ये सभी patient में हम लोग देते हैं फोर टू सिक्स पीप अगर patient के नॉर्मल हेल्दी लंग है तो। अगर ए आर डी एस है तो उसमें ज़्यादा बेस लाइन रखते हैं। अब देखते हैं कि प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन में क्या होता है। तो जैसे मैंने पहले बताया था, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन उन patient को देते हैं जो कॉन्शियस ओरिएंटेड होते हैं, खुद की सांस ले लेते हैं, बस उनको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है। इसमें Trigger क्या होता है, patient खुद करता है। कैसे करेगा? नेगेटिव प्रेशर से या वॉल्यूम से। और इसमें हम लोग प्रेशर सपोर्ट देते हैं, प्रेशर। तो इसमें लिमिट क्या हो गया? प्रेशर, और प्रेशर कांस्टेंट जाता है, प्रेशर कांस्टेंट जाता है। अब इसमें Cycle क्या होगी, patient कितना सांस चाहिए उसको, कितना इंस्पिरेटरी फेज चाहिए, ये patient डिसाइड करता है। तो प्रेशर कब तक देगा मशीन, तो इसमें हम लोग सेट कर देते हैं कि जब फ्लो एक पीक फ्लो के कंपैरिजन में इतने परसेंट हो जाएगा तब इंस्पिरेटरी Cycle खत्म हो जाएगी। जैसे इसमें एग्जांपल 25%, तो जब पीक फ्लो, ये पीक फ्लो है, इसका 25% अगर फ्लो रह जाएगा तब इंस्पिरेटरी Cycle खत्म होके एक्सपिरेटरी Cycle में चला जाएगा। तो ये कितना सेट हो सकता है, जीरो परसेंट से लेके फिफ्टी परसेंट तक। फिफ्टी परसेंट का मतलब ये है कि पीक फ्लो का फिफ्टी परसेंट आएगा तब Cycle खत्म हो जाएगी। जीरो परसेंट का मतलब पूरा इंस्पिरेटरी फ्लो पूरा बेस लाइन तक आएगा। तो ये होता है Cycle. तो अगर इसको हम समराइज करें तो हमारे पास में वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ थी, जिसमें कि patient अगर कॉन्शियस है तो खुद का Trigger होगा फ्लो या प्रेशर का, अगर patient पैरालाइज्ड है तो टाइम होगा, जो टाइम सेट करेंगे उसी पे मशीन Trigger करेगी। लिमिट क्या है? फ्लो रेट। वॉल्यूम कंट्रोल में फ्लो रेट नॉट वॉल्यूम।
Cycle जब Target वॉल्यूम डिलीवर हो जाएगा तब Cycle हो जाएगा। प्रेशर में क्या है, अगर patient कॉन्शियस है तो खुद का Trigger करेगा बाय जनरेटिंग नेगेटिव प्रेशर और फ्लो। अगर patient पैरालाइज्ड है तो टाइम Trigger. लिमिट क्या है, जो हमने प्रेशर सेट कर दिया है उसी प्रेशर पे पूरी इंस्पिरेटरी फेज चलेगा, तो लिमिट इज प्रेशर। कब तक देगा, जितना हमने टाइम सेट किया है, 1 सेकेंड, 1.5 सेकेंड। तो Cycle इज टाइम, टाइम पूरा हो जाएगा, Cycle चेंज हो जाएगी। प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन patient खुद Trigger करेगा, लिमिट प्रेशर, जब प्रेशर सेट किया है वो उसकी लिमिट है, अपर लिमिट। और Cycle पीक जो फ्लो रेट है उसका परसेंटेज, फॉर एग्जांपल 25%, तो दैट इज Cycle. तो आज की क्लास में बस इतना ही, अगली चीजें नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। फिर मिलेंगे एक नई क्लास में। Thank you, thank you very much.